कलयुग में यदि कोई सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है तो वो है Ramayn, रामचरितमानस, जिसमें हम प्रभु श्री राम के गुणों का गान करते हैं, वर्णन करते हैं। कहा जाता है कि कलयुग में यदि Ramayn पाठ मात्र किया जाए तो व्यक्ति सभी बंधनों से मुक्त हो जाता है। हाँ, ये अलग बात है कि अब धीरे धीरे लोग उसकी महत्ता समझना कम कर दिए हैं, क्योंकि लोग जो है जल्दी रिजल्ट के चक्कर में तंत्र मंत्र की तरफ आकर्षित होते हैं और इस महत्वपूर्ण बात को भूल जाते हैं। दोस्तों, शास्त्रों में कहा गया है कि यदि राम का नाम हो जाए तो वहाँ पे कलयुग का प्रभाव बिल्कुल नहीं होता है और जितने भी उपद्रव अत्याचार होते हैं सब कलयुग के प्रभाव के कारण बढ़ गए हैं। तो आज मैं जो आपको बताने वाली हूँ वो क्या और कैसे है, उसके लिए आप महत्वपूर्ण बातों को सुन लीजिएगा और इस बात को समझ लीजिएगा। तो हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं Sadhana Pandey Marg Darshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, Ramayn Ramayn यदि आप पूरा पढ़ते हैं बहुत अच्छी बात है। पूरा मतलब कि एक दिन में तो ख़त्म नहीं कर पाएंगे, पन्ने दो पन्ने चार पन्ने पढ़ते होंगे। और यदि आप बाहर जाने वाले हैं, क्योंकि देखिए पहला जो परम कर्तव्य है हमारा परिवार का पालन करना, जीविकोपार्जन करना, तो आप उसको करने के चक्कर में यदि आपके पास समय ही नहीं है कि आप Ramayn के एक दो पेज भी पढ़ सकें, तो ऐसे में आज मैं आपके लिए बहुत आसान Ek sloki ramayan का पाठ लेकर आई हूँ, जिसे पढ़ने से प्रतिदिन आपको संपूर्ण Ramayn पाठ पढ़ने का फल है। लेकिन कौन करे? वो लोग करें जिनके पास समय नहीं है या फिर घर गृहस्थी बाल बच्चे में परेशान है और वो नहीं कर सकते। तो आज बहुत आसान सी आ, मतलब मुझे याद आया क्योंकि Ramayn के बारे में बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, तो ये चीज़ें आज आपको समझ लेना होगा कि कैसे कैसे मात्र एक श्लोक में आप संपूर्ण Ramayn का पाठ कर सकते हैं और आप इसका फल भी ले सकते हैं। दूसरी चीज़ बता दूं दोस्तों कि ये मत सोचिएगा कि ये कोई मनगढ़ंत चीज़ है, ये शास्त्रोक्त है और इसे पढ़कर हर व्यक्ति संपूर्ण Ramayn पाठ का जो फल होता है, फ़ायदा होता है, वो ले लेता है। तो दोस्तों वीडियो जो है वो आगे बहुत छोटी सी है, लेकिन उससे पहले आपसे वही प्रार्थना है कि आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर करिएगा दोस्तों, और चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि मैं प्रयास करती हूँ क्योंकि आपके लिए आसान से आसान चीज़ें लाऊं जिससे हमारे जीवन में परिवर्तन होगा। तो घबराइएगा नहीं, आप आराम से सालों साल इसको कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, एक चीज़ और बता दूं कि आज यानी कि 30 दिसंबर को मैं लाइव जुड़ने वाली हूँ। महत्वपूर्ण विषय है, बहुत सारी चीज़ें लेकर मैं आपके लिए आने वाली हूँ, तो यदि टाइम मिले तो आप ज़रूर जुड़िएगा। और धन्यवाद मैं उन महिलाओं को करती हूँ जो खाना बनाती रहती हैं, अपने परिवार में रहती हैं और फिर भी मेरा लाइव ज्वाइन करती हैं। मैं अभी से उनको प्रणाम करती हूँ और आपकी प्रेम को मैं सत सत नमन करती हूँ। तो चलिए दोस्तों, ये याद रखिएगा कि साढ़े आठ बजे मुझे लाइव आना है। अब देखिए, कुछ भी पाना चाहते हैं तो भी आप Ramayn का पाठ कर सकते हैं, घर, गाड़ी, धन, दौलत, कुछ भी। तो ये मैं नहीं बताऊंगी, हर कोई हर व्यक्ति कर सकता है। क्या है वो? तो आदो राम तपोवनादिगमनम हत्वा मृगं कांचनम वैदेही हरणम जटायुमरणम सुग्रीव संभाषणम वाली निर्धनम समुद्रतरणम लंकापुरी दाहनम पश्चात रामायणम कुंभकर्ण हन्नादि एतदि रामायणम। आप समझ गए होंगे, इतना ही Ramayn है, इतना ही संक्षिप्त में Ramayn है। अब देखिए, इसका अर्थ भी समझ लीजिए, क्योंकि जैसा मैं हमेशा कहती हूँ, मेरे समझ में ये आता है कि किसी भी चीज़ को पूर्णतया समझकर यदि हम करते हैं तो वो पाठ हमें संपूर्ण लाभ देता है। तो इसका अर्थ हुआ कि एक बार श्री राम वनवास गए, वहाँ उन्होंने स्वर्ण मृग का पीछा किया और उसका वध किया। इसी दौरान उनकी पत्नी सीता वैदेही रावण का रावण के द्वारा हरण की गई, यानी हरण कर लिया गया। उनकी रक्षा करते हुए पक्षीराज जटायु ने अपने प्राण गंवाए। श्री राम की मित्रता सुग्रीव से हुई। उन्होंने उसके दुष्ट भाई बलि का वध किया, बाली का वध किया, समुद्र पर पुल बनाकर पार किया, लंकापुरी का दहन हुआ। इसके पश्चात Ramayn और रावण और कुंभकर्ण का वध हुआ। यही पूरी Ramayn की कथा है। तो दोस्तों, एक एक ही श्लोक में आप इस संपूर्ण Ramayn का पाठ कर सकते हैं। और एक बार फिर कहना चाहूँगी कि आप लोग करिएगा, जितनी भी इच्छाएं हैं वो पूर्ण होंगी। तो आप नए साल में इस काम को भी शुरू कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करिएगा, भूल के मत जाइएगा। और हाँ, यदि आप मुझसे कुंडली दिखाना चाहते हैं तो जो स्क्रीन पर दिखा रही हूँ केवल और केवल मेरा वही नंबर है। इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव खूब लिखिएगा। धन्यवाद।